गुड मोडिंग इस ब्रेंस ब्यर्सी पार्ट थाड बॉटने इस टुमेंड अपने थार पेपर स्टार्ट कर रहता था टेक्षोनोमी एंड अब्रियोलोजी का उसमें अब्रियोलोजी के अंदर अपन कर रहे इस्ट्रेक्चर एंड डवलाप्मेंट ऑफ मेरी में बoured बताया था और पॉलन्गड़ें का फ़र्मेशन कैसे होता है उसके बारे में अपनी इस्ट्डी की थी आज इसके अन्दर हम बात रहे हुं कि जो ऑप्वलन्रें है उन पॉलन्ग्रें के अंदर Meil गेमी का फ़रूर्मेशन कैसे होता है इनी फ़र्मेशन of Formation of Lane Gain इसमें स्टुडेंट हमने देखा ना तो जो पोलन ग्रेंड है उन पोलन ग्रेंड के स्ट्चर के अंदर में आपको गता है अंदर की तरफ इंटाइन लेयर पड़ जए है बाहर की तरफ एक्जाइन लेयर है वो इसके अंदर पड़ जए है इंटाइन लेयर एक्जाइन और इसमें न्यूट्येस परजंट है और ये न्यूट्येस किस परकारदा है यह अपने देखा था पोलन ग्रेंड का जो फार्मिशन है वो वादा मियोसिस डिविजन के द्वारा यानि ये है फ्लोईड परकार की स्ट्रेक्चर है इस न्यूट्येस के अंदर नेज्ट जो डिविजन है वो माइटोसिस डिविजन इसके अंदर होता है और ये जब ये फ्लोईड परजेंट होते है उसमें लुखे जो चेंज आता है वर चेंज क्या होता है कि यहाँ पर जो नुपलियस है यह नुपलीयस इसके अंदर एक साइड के सिप्टव जाता है और दूसरा जो भाग है उस बहाग है ऑस भाग के इंदर क्या डौलोक हो जाती है बेक्षूल का फ्रमिशन जो है वह सकांद बढ़ना सुम्होजाता है अब यहां पर जो नुप्या से होता है अब यह पूरी पूरी की और दो के अभलनी सैल है अब इसमें जो डिविशन होता है तो यह डिविशन इसके अभल अनिक्वल प्रकार का डिविजन जो हो स्केंडर होता है यारी स्केंडर एक स्मॉल साइज की सेल का फर्मिशन होता है और एक स्केंडर लार्ज साइज की सेल का फर्मिशन जो हो स्केंडर होता है तो यहां पर जो बड़े अकार की सेल इसकेंडर बनती है इस cell को तो कहा जाता है Vesitative Cell और ये जो दूसरा बहादी Scandler बनता है ये कहाती है Generative Cell Generative Cell यानि इन general Olin grains Olinations जब होता है उस दोरान ये Two-Sand condition के अंदर ही present होते हैं यानि इसका जो Nucleus है वो इसके अंदर divide होकर है दो cell का formation इसके द्वारा कर दिया जबते है जब ये pollen grains Stigma पर पहुंसते हैं तब इसके अंदर क्या change आते हैं कि यहाँ तक जो Generative Cell वोना जो भागे है ये Generative Cell भागे यहाँ पर इस entire layer को छोड़ करते और Vegetative जो cell है उसी के अंदर ये Transpart हो जाता है ये एक किसमें बढ़े आता है Vegetative Cell और दूसरी जो ये वो इसके अंदर छोटे आता है कि क्या बन जाती है Generative Cell जो ये बन जाती है इस Generative Cell का जो Prontoplasm या जो Cytoplasm है उसके अंदर जादा मात्रा के अंदर Cell Organized जो है तब यहाँ पर इस Pollen Grain के उपर पाए जाने वाले जो Germ Pore है यानि जहाँ पर Exile layer absent होती है उस जगे से Formation होता है Pollen Tube का यानि यह जब इसके अंदर Germinate होता तो Germination के तो रहा Intime जो layer है वो एक Tube form के अंदर यहाँ पर निकलती है किसको Exile layer जहाँ पर absent होती है यानि जहाँ पर Germ और present होते है वहाँ से इस ट्यूब के रूप में बाहर निकलती है यहाँ पर इसकी जो direction है दोने जो nucleation के अंदर Vegetative और Generative इनकी direction कैसे होगी कि जो vegetative nuclei है वो इसके अंदर आगे की तरब present होता है और Generative जो nucleation उसके अंदर पीछे की side में project होता है उसका current क्या होता है कि यहाँ पर यह pollen tube जैसे जैसे स्टाइल के अंदर आगे की तरफ move करती है उसी के साथ यह बना जो भागे Vegetative जो nucleation यह इसके अंदर क्या हो जाता है D-generate होता जिला जाता है और जो generative है इस generative के अंदर further एक division होगा यानि यह जो generative जो nucleation है इसके अंदर फिर एक division होता है और यह divided होकर के यहाँ पर दो male gamit का formation करता है यहाँ पर दो क्या बन जाते हैं male gamit या दो male nucleation जो है इसके अंदर develop हो जाते है तो हम जाने कि जो angio sperm है उस agio sperm के अंदर क्या पाया जाता है double fertilization पाया जाता है तो हो double fertilization कैसे होगा कि यहां पर जो के अंदर बन रही है उने से एक जो male gamit है वो egg cell के साथ में fuse होता है और दूसरा male gamit है वो secondary nucleus के साथ में fuse होता है तो जो एग के साथ फ्यूुजड होता है वो जाइबोड मनते है जो फईगओत बनता है जो फिर्दर आगे development डवलप्पकर के embryo का formation करेगा तो जो supply tanks structures करें वो ऑगे चल कर गे formation करता है एंडौ स्पार्म का तो इस प्रकार से student यहां पर हमने लेगा कि जो pollen grain है यह meiosis division के द्वारा बनेते हैं यानि एक haploid है उसके बाद उसमें mitosis division focus के और दो क्या बन जाते हैं male gimmick का formation द्वारा होता है तो इस परकार से हमने लेगा कि जो male gimmick of fight है उस male gimmick of fight की structure किस परकार की है और उसका development जो है उसके अंदर कैसे होता है next video के अंदर हम बात करेंगे इसके female gimmick of fight की thank you student thanks